तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। फेस्टिवल सीज़न चल रहा है, जी हाँ, क्योंकि सावन का महीना चल रहा है और इस टाइम पे घूमने के लिए सबसे बेस्ट होता है। और अभी जो है थोड़ा सा लोग डर रहे हैं, लेकिन हाँ घूम भी रहे हैं। <laughs> तो मैं भी गई थी, तो मैंने सोचा कि चलो आज आपसे ब्लॉग शेयर कर देते हैं। और कुछ लोग आए थे जिनको घुमाने के लिए लेके गए थे, दीदी की लड़कियाँ आई हुई थी, तो हमने सोचा कि चलो उनको घुमा के ले आते हैं कहीं पे। और बारिश भी रुका हुआ था, मौसम अच्छा हो रहा था, तो सोचे घूम लेते हैं। उसके बाद फिर बारिश शुरू हो जाएगी तो फिर मुझे लगता है कि दो महीने तक तो फिर कहीं जा ही नहीं पाएंगे, तो इसलिए फिर घूमने निकल पड़े और अच्छा लगा। और वहाँ पे जो था, मैं पहली बार गई थी मानव संग्रहालय, इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय गए थे हम लोग। वहाँ पे मैं पहली बार गई थी। मैं म्यूज़ियम जो है, म्यूज़ियम वहाँ पे मैं जा चुकी हूँ, लेकिन इंदिरा गांधी संग्रहालय में पहली बार गई थी। जबकि बहुत बार प्लान बनना था, बहुत बार जाने का भी हुआ था, बट नहीं जा पाए थे। तो मैंने सोचा कि चलो इस बार घूम के आ जाते हैं। वहीं नहीं गए थे, बाकी तो भोपाल में सभी जगह घूमे हुए हैं, तो वहीं जाना था। तो हम दोनों का ही प्लान बना था पहले जाने का, फिर उसके बाद जब दीदी की लड़कियाँ आई तो हमने कहा कि चलो उनको भी घुमा के ले आते हैं। फिर हम लोग गए सब लोग साथ में। फ़र्स्ट टाइम था, ज़्यादा चीज़ें पता नहीं थी, तो इसलिए मैंने सोचा कि अभी इस बार जो है मैं ब्लॉग नहीं बनाती हूँ, मैं दूसरी बार जो आऊँगी, जब आऊँगी तब जो है मैं पूरा ब्लॉग बनाऊँगी अच्छे से। तो इस बार जो है मैंने थोड़ा थोड़ा सा जो है ऐड किया है, बाकी बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, तो थोड़ा सा आपको आइडिया मिल जाएगा। तो आप ब्लॉग पे बने रहिए और देखिए कि हम लोगों ने किस तरीके से वहाँ पे जो है कौन कौन सी चीज़ें जो है हम लोगों ने देखी है। और जब मैं नेक्स्ट टाइम जाऊंगी तो मैं पूरा ब्लॉग बनाऊंगी, तो आप लोगों को और अच्छे से क्लियरली पता चल जाएगा। तो अभी मैंने जितना ब्लॉग में ऐड किया आप लोग पहले उतना देख लीजिए, उसके बाद फिर मिलती हूँ मैं, ठीक है, बाय।
सिंह तो देख।
तो मैं बच्चे की जगह बैठ जाता, तुम लोग घूमते रहना आराम से।
घूम ले भाई, घूम ले, खींचो फोटो।
वहां चल जाना, बीच में खींचती हूँ। नहीं खींचना।
लकड़ी का है, उसकी चंदन की लकड़ी है।
अच्छा, चंदन की लकड़ी मालूम है?
<laughs> भाई ऐसी है नॉर्मल, वो कितनी महंगी आती है चंदन की लकड़ी।
हाँ तो
तो वो मैं मजाक कर रही हूँ तो तू सीरियस क्यों ले रहा है?
मैं भी चलूँ? नहीं जा रहा,
अरे पिट्टू को
नहीं जाऊँगा
अरे चलने दो उसको, तभी तो ताकतवर बनेगी। ओ हीरो, ओ ओ आरवी, तुम पीछे आओ। बड़े आए, आगे आगे चल रहे।
किट्टू का ये पूरी सीढ़ी चढ़ा दे ना तो शांत पड़ जाएगी फिर।
क्या
हाँ वो
आ जाओ यहाँ से देखेंगे।
पब्लिक है, वो पब्लिक।
ये तो पब्लिक है, सब जानती है। ओ किट्टू, क्या है जी? पंखा ऐसे पकड़ना, मैं भी खड़ी होती हूँ वहाँ। ये गांव की देवियां हैं। हाथी, वाह हाथी बोल रही है। हैं? वहाँ नहीं जाना किट्टू, आ जाओ। किट्टू किट्टू किट्टू, वहाँ कीड़ा है, आ जाओ जल्दी, कीड़ा है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कीड़ा है, जल्दी आओ जल्दी आओ, कीड़ा है वहाँ पे, जल्दी आओ। तो गाइस अब हम म्यूज़ियम में आ गए हैं। अभी जो है हम संग्रहालय में घूम रहे थे और ये संग्रहालय का म्यूज़ियम है। यहाँ पे आप देखेंगे बहुत टाइम पुराने बर्तन हैं जो बहुत ही अच्छे से सेट करके रखा हुआ है। बहुत सारी चीज़ें थी, कहीं कहीं तो मैं वीडियो बना ही नहीं पाई हूँ, फ़ोटोज़ मैंने ऐड कर दिया है, आगे फ़ोटोज़ से जो है आपको आइडिया हो जाएगा। जो लोग जा चुके हैं तो वो लोग मुझे बताइएगा कि उनको कैसा लगा, और जो लोग नहीं गए हैं तो वो लोग भी मुझे अपनी राय दीजिएगा कि क्या मुझे दोबारा जाके वीडियो बनानी चाहिए। तो अगर आप लोग बोलोगे तो हो सकता है मैं एक आध बार और <laughs> चली जाऊँ। वैसे ना अकेले जाने में अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि पूरा जंगल एरिया है और फिर घूम घूम के जो है आपको हर चीज़ें देखनी होती है। तो अगर हम दोनों जाएंगे तो मज़ा नहीं आने वाला है, अगर साथ में कोई और भी जाए ना तो ही अच्छा लगेगा। तो देखते हैं अगर आगे कभी प्लान बना तो कुछ लोग अगर जाएंगे घर से या फैमिली मेम्बर से, ससुराल मायके जहाँ से भी, तो फिर हम लोग साथ में जाएंगे। और ये पुराने ज़माने की ज्वेलरीज़ हैं जो पहले पहनते थे, और मतलब ये भी बात दर्शाया गया है आदिवासी और कहाँ कहाँ का अपने इंडिया में जो लोग हैं, जैसे शिमला हो गया या राजस्थान, छत्तीसगढ़, हर जगह का जो है सामान यहाँ पे टंगे हुए हैं। कौन कैसे यूज़ करता है, कैसे पहनता है, कहाँ पे कैसे बर्तन इस्तेमाल होते हैं, यहाँ तक कि ये जो मुकुट वगैरह टंगे हुए हैं ये किसने बनाए हैं, कैसे बनाया है, ये चीज़ें भी जो है वहाँ पे बहुत ही अच्छे से दर्शाया गया है। और ये है ढोलक ढोलक वगैरह और ये वस्त्र कपड़े जो पहनाए जाते थे, तो सारी चीज़ें जो है वहाँ पे बहुत ही अच्छे से जो है हमें देखने को मिली है। ये देखिए कोई पहले इस तरीके से जो है हम मनोरंजन <laughs> करते थे, मनोरंजन की चीज़ें रखी हुई है। और ये देखिए राजस्थानी लग रहा है मुझे। और उस टाइम पे जो है मैंने सोचा था कि बस मैंने ऐसी वीडियो बना ली थी, मैंने सोचा नहीं था कि मैं वीडियो अपलोड करूँगी, तो बस इसलिए ज़्यादा कुछ मैं ब्लॉग में नहीं ऐड कर पाई। गाइस आप लोगों ने वीडियो देख ली होगी, वीडियो कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। हाँ मुझे पूरी ब्लॉग बनानी चाहिए थी बट नहीं बना पाई, उसके लिए सॉरी। बट हाँ नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर जाऊंगी और फुल ब्लॉग बनाऊंगी। इस बार एक रीज़न ये भी था कि हम लोग लेट गए थे, हम लोग गए थे तीन साढ़े तीन बल्कि चार ही बज गए थे, चार बज गए थे और छः बजे जो है वो बंद हो जाता है। तो इस वजह से जो हम जल्दी जल्दी सोचा हमने कि हम मेन मेन जगह घूम लेते। तो वहाँ का जो म्यूज़ियम था उस म्यूज़ियम में गए थे, इसके अलावा थोड़ा बहुत जो हम लोग इधर घूमे थे, बाकी वो बहुत बड़ा है, उसके लिए आपको बहुत सारा समय चाहिए ताकि आप आराम से जाओ, आराम से जो है आप टहलते टहलते पूरा जो आ, वो संग्रहालय है आप घूम लो, तो उसके लिए आपके पास टाइम होना चाहिए। तो इस वजह से, और हम लोगों को इतना आइडिया नहीं था कि छः बजे बंद हो जाता है और हम लोग चले गए, चार बजे गए। अगर हमें मालूम होता तो हम थोड़ा जल्दी निकल जाते हैं। तो इस वजह से भी हम लोग थोड़ा सा ब्लॉग नहीं बना पाए। मैंने सोचा अगर मैं ब्लॉग बनाने बैठ जाऊंगी तो मैं देख नहीं पाऊँगी, मैं घूम नहीं पाऊँगी। फिर सब लोग साथ में थे ना, तो मन कर रहा था कि चलो भाई पहली मतलब इतने टाइम के बाद मिले हुए थे तो ब्लॉग बनाती रह जाऊँगी तो इनसे बातचीत भी नहीं हो पाएगी, फिर ये लोग कहेंगे अरे मौसी तो ब्लॉग बनाने में लगी हुई है। तो इस वजह से जो है मैंने सोचा कि चलो ब्लॉग कैंसिल करते हैं और सिर्फ घूमते हैं, आज घूमते हैं, बस घूमने का मज़ा लेते हैं। तो बस फिर हम घूमते रह गए और उसके बाद जो है फिर हम लोग लेक व्यू गए थे। लेक व्यू पे जो है हमारे साथ थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी, इस वजह से मैं वहाँ का भी ब्लॉग नहीं बना पाई, वरना मैंने सोचा था कि वहाँ का जो पार्क है वर्तमान पार्क, वहाँ का मैं वीडियो बनाऊँगी, बट <laughs> थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई, मैं बताऊँगी तो हंसी आएगी, इसलिए मैं नहीं बता रही हूँ। लेकिन अगर <coughs> कभी अगर मुझे लगेगा तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों से वो वाली बात कि क्या रीज़न था जिस वजह से मैं लेक व्यू पे ब्लॉग नहीं बना पाई थी। तो चलिए ठीक है गाइस, आज का ब्लॉग बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।